सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोज की अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, सावन का प्रिय महीना चल रहा है और ये महीना भगवान शिव को बहुत ही प्रिय महीना माना जाता है। जो भी व्यक्ति भोलेनाथ की आराधना पूरी श्रद्धा से करता है तो सावन की शिवरात्रि पर उसकी सारी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। आप भी अपनी मनोकामनाओं को पूरी करना चाहते हैं तो उसके लिए सावन की शिवरात्रि सबसे उपयुक्त दिन होता है। इस साल सावन की शिवरात्रि 19 जुलाई को है। इस दिन कुछ खास उपाय करके अपना मनचाहा वरदान पा सकते हैं। हम आपको ऐसे उपाय बताएँगे जिससे आप अपने जीवन में तमाम तरह की खुशहाली ला सकते हैं। तो आइए जानते हैं कौन से हैं वो उपाय। पहला उपाय है धन के लिए। दूध, दही, शहद, चीनी और घी से शिवलिंग का जलाभिषेक करें। एक साथ चीजें अर्पित ना करें, इसके बाद जलाभिषेक करें और ओम पार्वती पते नमः इस मंत्र का आप जाप करें। दूसरा उपाय है रोजगार और मनचाही नौकरी पाने के लिए। जलधारा से शिवलिंग का अभिषेक करें। अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय इस मंत्र का आप जाप करें। शिवजी से रोजगार प्राप्ति की प्रार्थना करें। शिवलिंग के सामने 11 घी के दिए जलाएं। इस उपाय को करने के साथ व्रत रखें और अपनी मनचाही नौकरी के लिए प्रार्थना करें। दोस्तों, अगला उपाय है शिक्षा और अच्छी एकाग्रता के लिए, बुद्धि के लिए। शिवरात्रि के दिन भगवान शिवन को दूध मिलाकर जल अर्पित करें। जल में बहुत थोड़ी सी मात्रा में दूध मिलाएं। इसकी धारा लगातार शिवलिंग पर गिराते रहें। शिवलिंग पर दूध मिला जल डालते वक्त शिव शिव का जाप करते रहें। अगला उपाय है अच्छी सेहत के लिए। अच्छी सेहत के लिए आप शिवलिंग पर इत्र अर्पित करें। उसके बाद जल से अभिषेक करें। इत्र अर्पित करते वक्त हर हर महादेव कहते रहें और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करें। जाप के दौरान मन ही मन में भोलेनाथ से अच्छे स्वास्थ्य और लंबी आयु की प्रार्थना करें। दोस्तों, अगला उपाय है विवाह के लिए। अगर आपके विवाह में किसी भी तरह की कोई अड़चन आ रही है, शीघ्र विवाह के लिए आप पीले वस्त्र पहनकर भोलेनाथ की पूजा करें। 108 बेल पत्र शिवलिंग पर चढ़ाएं। बेल पत्र चढ़ाते वक्त ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते रहें और जल्दी विवाह के लिए प्रार्थना करें। अगला उपाय है संतान प्राप्ति के लिए। अगर आप संतान सुख पाना चाहते हैं, संतान की दीर्घ आयु के लिए शिवलिंग पर घी अर्पित करें, शिव जी का जलाभिषेक करें। जलाभिषेक करते समय संतान प्राप्ति के लिए, संतान सुख के लिए, संतान की दीर्घ आयु के लिए प्रार्थना करें और ये उपाय पति पत्नी दोनों साथ में मिलकर करें।
दोस्तों, अगला उपाय है सुखी वैवाहिक जीवन के लिए। दंपति एक साथ मिलकर शिवलिंग पर जलधारा अर्पित करें, जलाभिषेक करें, भोलेनाथ पर गुलाब की पंखुड़ियां अर्पित करें। सुखी वैवाहिक जीवन के लिए मन ही मन भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करें। तो दोस्तों, इस शिवरात्रि अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए इन उपायों को जरूर अपनाएं।